के साथ अपने तैयारी की है आप पे उनका पूरा अधिकार है अगर उन्होंने आपके साथ महनत किया और आपको लगता है कि नहीं सर ने हमारे साथ महनत किया चाहे कोई भी हो एकस वाई-जैट आपने कहीं से परहाई की हो तो निस्चित तौर पे आप अपना रिजल्ट उन तो आने किताड़िक है सिव ती थोजार बाइस के रिजल्ट को लेकर जो पूरा सोर सरावा है हाना कि गैर अधिकारिक नहीं है गोहेंज़ी का वो ट्वट है और गोहेंजी के ट्वट के रिजल्ट आने की बाद की जो कुछ बाते हैं उसको आपको बहुत ध्यान रखना है बहुत केरफुल रहना है और कुछ चीजों को लेके बहुत सतर्क भी रहना है जैसे अब जैसे ही कल रिजल्ट आएगा एक Google फॉर्म का प्रचलन चलेगा Google फॉर्म में जो है आपको कहा जा क्यानी के दौरान ढूर्पे आपको कई लोग लोग देंगे कि अगर आईदी पास्बर्ट देदोगे अगर एडविट कार्ट देदोगे तो मैं आपके प्री कॉंसलिंग कर दूंगा क्या करेंगे को कोई एडविशन जो होगा वो तो आपके मार्क्स के बिसिस्च होगा और counseling के लिए लगातार जिन लोगों ने भी मैं अपनी बात करी नहीं रहा हूं जिन लोगों ने भी आपको प्रहाया है जिन लोगों ने भी आपको guide किया है वो लोग आपको लगातार guide करते रहेंगे तो आप वहां से भी guidance ले सकते हैं लेकिन इस सर्थ पे कि तुम ID password दो अपने तयारी की है आप पे उनका पूरा अधिकार है अगर उन्होंने आपके साथ महनत किया और आपको लगता है कि नहीं सर ने हमारे साथ महनत किया चाहे कोई भी हो XYZ आपने कहीं से परहाई की हो अगर आपको लगता है कि नहीं उन्होंने आपके साथ इमानदारी से महन किया तो निश्चित तौर पर आप अपना रिजल्ट उनके साथ सेयर करिए क्योंकि यही उनके लिए एक खुशी का वक्त होगा कि उनके पढ़ाय गए चातर ने अच्छा किया लेकिन वैसे लोग उसे कभी मत करिएगा जो लोग बारगेनिंग करें आपको कहें कि मैं आपको ये गिप्ट दे दूँगा ये एक हजार दे दूँगा ये दो हजार दे दूँगा बहुत बड़ी कीमत होती है बचों इसकी जो लोग आपके साथ एक साल दो साल लगातार मेहनत करते हैं और उस मेहनत के बाद अगर उनको रिजल्ट वो मान लीजिए कोई और अगर कारण वसजार रुपय कारण किसी को दे दिया अब रिजल्ट तो आपने दिया तो वो वंक्ति जिसको आफ़ने üçट दिया क्या व्सको करता हैं चया आगे जो बच्चे आपके रिजल्ट को देखके उनसे जुरेंगे उनके साथ उतनी मांदारी से महनत करेगा अगर नहीं क स्किल से जो है वो लोग पैसा अरेंज करके दो हजार तीन हजार पांच जार दस हजार यह जो भी है पचीज जार फीक कहीं कि भी है तो उसको वह जोईन करते हैं अब अगर वह इमानदारी से महनत नहीं करेंगे तो उनकी पूरी पूंजी जो है वह बरबाद हो जाएगी यह होता एक रिजल्ट का वैल्ल्यू एक रिजल्ट की वैल्ल्यू सिर्फ यह नहीं है कि आपने दे दिया आपको अच्छा लग रहा आपने पोस्ट कर दिया उन्हो उन्हें आपके साथ अंतिम समय तक जो है वो ख़रा रहा है और जिनको आप जानते हैं क्योंकि कल जैसे रिजल्ट लाएगा इसकी होर मत जाएगी कि गूगल फॉर्म भरो गूगल फॉर्म भरो हम लोग भी गूगल फॉर्म देंगे क्योंकि हम जिस छेतर में काम कर रहे है एज एक कोचिंग इंस्टिट्यूट ये हम लोगों के लिए भी एक बड़ी बरा दिन होता है और हम लोगों को भी अपने रिजल्ट को जो दिखाना होता है क्या भाई हमारे पर है ये ये बच्चे जो है वो ऐसा कर रहे हैं लेकिन मालवी अकेडमी ने अपने रुपिया देंगे या दस जरुपिया देंगे और एक भी बच्चा अगर ऐसा दावा कर दे प्रूप के साथ कि हमने किसी को ऐसा कहा है तो उसी दिन से परहना बंद कर देंगे इतने दावे के साथ ये बात हम बोल सकते हैं तो मैं आपसे ये जरूर रिक्वेस्ट करूंग सब्सक्राइख कि अगर आप हमारे चात्र हें या किसी और के चात्र हैं तो किसी और के चात्र है तो उनके साहत अपने रिजल्ट साजा कर दोद हो मेनत किया है और इस वक्त में हमारा भी उस रिजल्ट पे उतना ही अधिकार होता है अंतो गत्वा सारी सफलता का जो स्रे है वो छात्र का होता है सिक्षक का अब चुकी एक कोचिंग इंडस्ट्री है इसको इंडस्ट्री का जाता है और इस इंडस्ट्री में अगर आप जोरन से बीस सेलेक्षन हो गया कुछ कहांगे कि हमारे सेलेक्षन का रिश्यू 99 परसेंट है 99 परसेंट कुछ लोग कहेंगे 70 परसेंट है अईसा नहीं होता है हर लोग पढ़ा रहे हैं सब जग अच्छे बच्चे हैं ऐसा थोड़ी एक ही जग साथ एच्छे बच्चे हैं तो सब का जो है कुछ ने कुछ योगदान होता है लेकिन उसको बढ़ा चरह के दिखाने का एक प्रचलन आ गया है हलाकि मैं मालवी एकडमी आपसे इतना वादा जरूर करूंगा कि जो सच होगा वही आपके साथ साजा किया जाएगा और एक भी अगर आप गलत प्रूफ लाकर दे दिए तो मैं आपको खुले तोर पर आमंत्रित करता हूं कि आप मालवी एकडमी को जो है गलत प्रूफ करें कहीं भी मालवी एकडमी इन चीजों में जो होती है कि अगले साल उसमें सुधार किया जाए एक तो पॉइंट यह है एक पॉइंट अगला यह है कि कल रिजल्ट आने के बाद आप बिल्कुल प्रैनिक नहीं होंगे कि सर मेरा इतना माक्स है क्या यह मेरा कट अफ हो जाएगा पहली बार बाबु एक्जाम हो रहा है मैं हो जाएगा रिजल्ट आने के तुरंत बाद आपको कोई बता दे दम पांच मिनिट में हो जाएगा हंडेट एंट एंट परसेंट ऐसा नहीं मानना है उसमें कुछ एनलिसिस की जरुरत परेगी और उसके बाद जो चीजे होंगी वह हम लोग भी आप से आकर डिसकस करेंग तुम आइडी पासवर्ट दे दो अपना एडमिट कार्ट दे दो ऐसा मत करिएगा हाँ आपको कहीं काउंसलिंग करा नहीं है तो आइडी पासवर्ट देनी पड़ेगी लेकिन विश्वस्निय लोग हो आप उनके छात रहे हो या आपको लगता है कि नहीं यह जो हैं जिनक चीज को बोल रहे हैं आपके कॉल्स पे जो है भी लोगों को अच्छे सेम लगाएं उनकी ट्रेनिंग भी जो है वह और रिजल्ट आने के बाद स्वद्रिट की जाए ताकि आपको रिजल्ट संबंदी जानकारिया वह और बहतर दे सकें तो फिर हमारी मुलाकात होगी रिजल्ट आने के बाद और और प्रिखडियों पे विस्त्रित तौर पे बात करेंगे साथ में हमारा जैसन भी होगा क्योंकि आप लोग भाई एकदम करांती कारी हो और आपके रिजल्ट जो हो वह बहतर ही आएंगे मुझे पता है बस एक बात में जरूर कहूंगा रोना धोना मत और बिल्कुल सब्सक्राइब यह आपके दो पोटल होंगे जहां से आप अपने रिजल्ट को जो हुआ है चेक कर पाएगे मस्त रहिए स्वस्त रहिए बहुत बहुत धनेवाद